मान लीजिए, हाँ जी, मिस्टर राम, मिस्टर राम ने डिसाइड किया, सपोज करो इसके घर में बहुत सारा गोल्ड है पहले से ही, सोने की बिस्किट, चार पांच किलो सोना है इसके घर में, और बेरोजगार है ये, और ये सारा गोल्ड इसके माता पिता ने इसके नाम पे दिया था। और इसकी बात करें मार्केट खरीदा कब गया था इसको, एक चार दो हजार दो में, और खरीदा गया था ये पचास लाख का, पचास लाख नहीं मान लेते हैं पांच लाख, पांच लाख का गोल्ड खरीदा गया था। मिस्टर राम काफी टाइम से काम नहीं कर रहा, इसने डिसाइड किया कि यार चलो हम अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं। अब जब बिजनेस स्टार्ट करना है तो किसका करना है, इसके पेरेंट्स भी मान लेते हैं गोल्ड स्मिथ सुनार हुआ करते थे, ज्वेलरी शॉप था इनके पेरेंट्स का, इसने हालांकि बाद में बंद कर दिया, बाद में बोला चलो रीओपन करते हैं। अब इसने एक दुकान ओपन किया, और इस दुकान, कौन सा दुकान ओपन किया इसने, कौन सा शोरूम ओपन किया, कौन सा बिजनेस, ज्वेलरी का, ज्वेलरी शॉप इसने ओपन कर लिया। और इसने क्या करा भैया, ज्वेलरी शॉप में क्या मिलेगा, सोना चांदी के आपके ज्वेलरी ही मिलेंगे। तो सर गोल्ड वगैरह लाने के लिए सोचा इसने कि हम बाहर से लाएंगे तो इन्वेस्टमेंट लगेगा, पहले हम एक काम करते हैं, जो हमारे पास है पहले से, पहले इसी को इस्तेमाल करते हैं। तो ये सारा उठा के अपने दुकान में लगा दिया इसने, ठीक है ना, सारा उठा के इसने घर से कहां लगा दिया, दुकान में। और इसने व्यापार पता है किस दिन स्टार्ट किया, ये वाला बिजनेस स्टार्ट किया एक चार दो हजार अठारह में।
अब इसके दुकान पे ग्राहक आए, आते गए आते गए, और इसने सारा गोल्ड बेच दिया। और जिस दिन इसने ये दुकान करा था उस दिन इस सोने का रेट एफएमवी सर उस दिन इसका रेट था वन सीआर का, एक करोड़ रुपए का इसका रेट था जिस दिन इसने क्या करा, दुकानदारी स्टार्ट किया था इसने। और कस्टमर आए, सभी कस्टमर को इसने पूरा का पूरा गोल्ड जो भी था इसका, ये सारा गोल्ड कस्टमर को बेच दिया। और सर जब बेचा ना इसने, कब बेचा पता है? एक चार दो हजार इक्कीस को बेच दिया। और जिस दिन बेचा उस दिन कस्टमर को कितने का बेचा? सर कस्टमर को दो करोड़ का बेचा। अब यहां बात आती है capital gain. सबसे पहले तो रिलेशन समझना होगा कहां पे capital gain है कहां पे नहीं है। एक रिलेशन बनता है हमारा यहां से लेके यहां तक, यानी इस व्यक्ति ने गोल्ड बेच दिया, गोल्ड दे दिया अपने दुकान को, बेचा नहीं है बेसिकली अपने दुकान को दे दिया। एक रिलेशन बनता है इनके बीच में, इनके बीच में जो रिलेशन है वो बिजनेस का रिलेशन है, और इनके बीच में बिजनेस का रिलेशन नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन को कहा जाता है कि आपने अपना इस पर्सनल एसेट्स या आपने कोई भी एसेट्स कन्वर्ट कर दिया बिजनेस के स्टॉक में। बिजनेस के लिए क्या था? गोल्ड एसेट्स थोड़ी ना था, क्योंकि उसका काम था गोल्ड बेचना, तो उसके लिए क्या था? वो स्टॉक था। उसे उसके लिए क्या माना गया? वो स्टॉक माना गया। पहले यहां तक देखिए, क्लियर है आपको? ठीक है। अब बोला गया capital gain निकालो। फिर से ये स्पेशल केस पता है क्यों है? कंफ्यूजन है इसमें थोड़ा। अभी देखिए आपके भी कंफ्यूजन आएगा मन में। Capital gain, sir capital gain में सेल्स पहला क्या माने, एक करोड़ या दो करोड़? सेल्स क्या माना जाएगा? हम निकाल रहे हैं सीजी, तो बताइए सेल कंसीडरेशन एक करोड़ या दो करोड़? जवाब दीजिए आप सभी भी जितने बच्चे हैं कमेंट में। वन सीआर या टू सीआर?
कुछ बच्चे टू सी आर और वन सी आर। तो सर जवाब है इसका पहला, देखो कंफ्यूजन है ना, बहुत बच्चों के मन में एक करोड़ भी चल रहा है, किसी के मन में चल रहा है एक करोड़? नहीं चल रहा, सभी बच्चे गलत है, वन सी आर आएगा, एक करोड़ रुपए आएगा, क्योंकि सर जो इसने दो करोड़ का बेचा है वो तो बिजनेस के पर्पस के बेचा है, capital gain निकाल रहे हैं। तो आपका पर्सनल एसेट्स कब बिक गया? जिस दिन आपने अपने पर्सनल एसेट्स को दुकान में लाके रख दिया था, तो आपके एसेट्स को कस्टमर ने नहीं खरीदा, इस दुकान ने खरीद लिया। सेपरेट लीगल एंटिटी पढ़ा है, सेपरेट लीगल एंटिटी कि बिजनेस अलग होता है, ऑनर अलग होता है, तो इसलिए कितना लेंगे यहाँ पे? एक करोड़ रुपए। समझ में आई बात आपको? अगला पॉइंट सर, वन सीआर का कंफ्यूजन खत्म होते ही लेस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जैसे लेंगे, एक और कंफ्यूजन स्टार्ट हो जाएगा। पाँच लाख रुपए तो लेंगे, डिवाइडेड बाय दो हज़ार दो का इंडेक्सेशन क्या है? एक सौ, बताइए, दो तीन का इंडेक्सेशन एक सौ, एक सौ पांच। अब यहाँ पे इनटू में हम दो हज़ार इक्कीस का इंडेक्सेशन ले या फिर अठारह का लेंगे। <laughs> जिस दिन सामान बिकेगा, मैंने क्या बताया था, नीचे जिस दिन खरीदा है ऊपर जिस दिन बिका है। बिल्कुल, यहाँ बिजनेस ने तो इसको बेच दिया, तो हम तो इनके बीच का रिलेशन निकाल रहे हैं, ना कि इनके बीच का। तो दो हज़ार अठारह उन्नीस का इंडेक्सेशन क्या है बताइए? दो सौ अस्सी आएगा। बताइए क्या आता है एक बार निकाल के, वन डबल थ्री और भी कितने हो गए ये? एक करोड़ से ऊपर चला गया, नहीं तेरह लाख तो नहीं होगा, ज्यादा होना चाहिए, यही आ रहा है। अरे नहीं ये गिन लो कितने, तेरह लाख ही है ना। चलो सी आप निकाल दो capital gain, हाँ ठीक है, माइनस करिए capital gain, ये रहा सर capital gain. अब सवाल ये होता है कि सर capital gain निकल तो गया, सरकार को टैक्स देना है, अब टैक्स किस दिन देंगे? सरकार को टैक्स देने का भी टाइम आ गया। 2018 में सरकार को टैक्स दे दिया जाए या 2021 में दिया जाएगा? सरकार को टैक्स कब दिया जाएगा? 2021 के अंदर दिया जाएगा, क्योंकि जब पैसा आएगा तभी तो दोगे। यानी ये टैक्स का पेमेंट होगा 2021, तो यहाँ पे कंप्यूटेशन 2021 के अंदर किया जाएगा, भले ही आपका सारा काम 2018-19 के हिसाब से हो रहा हो, लेकिन करेंगे कब? अब सर इसका ऐसे सवाल जब भी आएगा ना तो आपको बिजनेस इनकम भी निकाल के दिखाना होगा एग्जामिनर को, और पूछेगा वो सर यहाँ बिजनेस इनकम क्या होगा। अलग से अगर मैं सिंपल सी बात करूँ बिजनेस इनकम, तो सर बिजनेस इनकम बहुत बेसिक सी बात है, आपका सेल्स और माइनस में purchase, sales two C R, purchase one C R, यानी वन सी आर का आपका नेट प्रॉफिट माना जाएगा। बताइए कोई दिक्कत इसमें? तो स्पेशल केस क्यों है ये? क्योंकि यहाँ पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेने में या बहुत सारे अदर, अभी इसमें बहुत सारे केसेस हैं, अभी हमने सिर्फ दो केसेस करे। ऐसा भी हो सकता है कि गवर्नमेंट जबरदस्ती आपसे घर छीन ले। पिछली बार भी हमने किया था ऐसा कुछ। हाँ, गोल्ड नहीं, घर भी हो सकता है ना। <laughs> तो घर जबरदस्ती अगर छीन लेता है गवर्नमेंट, अभी करेंगे अगला, वो थोड़ा बड़ा सेक्शन है, पहले इससे छोटे छोटे कर लेंगे, पहले यहाँ तक बताइए सर 2021 क्यों क्यों आया भाई? 2021 कुछ नहीं आया यहाँ पे, ये 2018 ही लिया है जो बच्चे बता रहे थे इंडेक्सेशन। 2021 का असेसमेंट ईयर, टैक्स भरोगे उस साल का डेट है ये, जिस साल टैक्स दे रहे हो उस साल का डेट है। डाउट बताओ, नहीं डाउट? कोई डाउट है तो बताइए।
चलिए ज्यादा लेके नहीं चलूंगा मैं, नहीं तो इसके चार पांच केस थे वैसे तो हो जाने चाहिए। अभी लेते हैं डाउट, सबका लेंगे डाउट, रुक जाइए। कुछ टाइम टेबल अनाउंस कर दूं मैं क्लास का। टाइम टेबल तो यही है फिलहाल। अभी देखिए आपका भी सभी बच्चों का एडमिट कार्ड आ गया है लगभग। अब एग्जाम है और आपका एग्जाम थोड़ा डिले है, आपका एग्जाम थोड़ा डिले है सेमेस्टर तीन का। सेमेस्टर पांच वालों का परसों एग्जाम है, मंडे नहीं ट्यूसडे से एग्जाम स्टार्ट है उनका, सेमेस्टर जो पांच में है। और सेमेस्टर पांच का जो क्लास था ना, एक है क्लास फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो कि मैं क्लास लेता हूं बच्चों का, वो मैं लिया करता था M W F seven thirty और आपका लिया करता था T T S seven thirty. तो तीस तारीख को एम डब्ल्यू एफ वाला मेरा टाइम खाली होगा, हालांकि सेमेस्टर वन का बन गया, उसको मैं कहीं और एडजस्ट करूंगा। तो एम डब्ल्यू एफ वाला एक टाइम खाली होगा, तो आपकी क्लास तीस को पेपर है, यानी आपकी तीन तारीख से, तीन तारीख से आपकी रेगुलर क्लास हो जाएगी सेम टाइम। कंफ्यूजन सबसे पहले तो खत्म। पहले बीच में हो रहा था दस बजे लो, अभी एक दो दिन की क्लास कैंसिल जो हुआ है आपका, सिर्फ रीजन बीइंग यही था कि उनके कुछ क्वेश्चंस कराने थे एक्स्ट्रा, एग्जाम ओरिएंटेड बोल रहे थे कि हमारे एक्स्ट्रा क्लास ले लो, तो मैं उनकी क्लास ले रहा हूँ अभी तीस तक तो फिलहाल उन्हीं की क्लास ले रहा हूँ, क्योंकि जो भी है तीस के बाद फिर सारा फोकस आपके ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, आपके जितने भी है पूरा करवाया जाए। तो तीन तारीख तक, तीन तारीख से, अब तीन तारीख क्या डे पड़ रहा है I don't know क्या है सर, एक और दो को क्यों नहीं लेंगे अभी बताते हैं। थर्सडे है तीन तारीख, अच्छा मैं नवंबर देख रहा हूँ, दिसंबर देखना मुझे, अरे क्या कैलेंडर है ये, सैटरडे, ठीक है। बाकी एक संडे है कल आपकी, जो मैंने तीन तारीख इसलिए बोला है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, मैं पहले क्लियर कर रहा हूं, जो बच्चे बाद में वीडियो भी देखेंगे, लाइव क्लास बाद में देखेंगे, देख के समझ जाइएगा कि आपकी क्लास जो है ट्यूसडे और थर्सडे छुट्टी रहेगी। ट्यूसडे और थर्सडे उस दिन आप लोगों को लाइव क्लास ना मिलके रिकॉर्डेड क्लास मिलने वाला है। मतलब लाइव क्लास की छुट्टी है, लेकिन क्लासेस आपको मिलेगी उस दिन। कौन सी क्लास होगी आपकी? लाइव क्लास ना होके कौन सी होनी है? रिकॉर्डेड। ऑफलाइन वाले बच्चों को बता दूँगा। ये था हमारा लाइव क्लास का सारा शेड्यूल। तीन क्लास से रेगुलर, तीन तारीख से रेगुलर क्लास सेम टाइम पे, और टाइमिंग भी मैं बढ़ा दूँगा। साढ़े सात को छोड़ के शायद मैं सात से नौ कर दूँ, जो कि नौ बजे के बाद बच्चे बोलते हैं ऑफलाइन वाले लेट हो जाते हैं, नौ बजे तक कंफर्ट है, तो सात से नौ कर दूँगा और दो दो ढाई ढाई घंटे में जल्दी जल्दी खत्म करेंगे। capital gain का चार पाँच प्रोविजन रह गया, इसके बाद खत्म हो जाएगा ये, फिर पीजीबीपी स्टार्ट करेंगे। तो जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, जितने बच्चे हैं, उनकी छुट्टी लाइव क्लास की है, लेकिन रिकॉर्डेड लेक्चर आपको फोल्डर में अपडेट होके मिल जाएगा। किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या? समझ में आ गया सभी को?